ठंडी के मौसम में फ्रेश मटर की टिक्कियाँ एक बार ज़रूर ट्राई करें। यह टिक्कियाँ बहुत क्रिस्पी बनती हैं और ठंडी में तो बहुत ही बढ़िया लगती हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक ग्राइंडर जार में एक कप फ्रेश मटर डाल देंगे, तीन चौथाई कप धनिया की पत्ती डाल देंगे, एक इंच अदरक डाल देंगे, दो हरी मिर्च डाल देंगे और अब इन सभी को अच्छे से पीस लेंगे। पीसने के बाद इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। पीसते समय एक दो टेबलस्पून पानी ऐड करने की ज़रूरत पड़ सकती है। इसके बाद इसमें दो उबले हुए आलू डाल देंगे। इसमें एक चम्मच या स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। आधा चम्मच जीरा पाउडर डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच हल्दी, आधा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच अमचूर पाउडर डाल देंगे। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखिएगा, इस मिक्सचर में आलू के बड़े बड़े पीसेस ना रहें। आप चाहें तो इसके लिए आलू को घिसकर भी डाल सकते हैं। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। अब इसमें तीन टेबलस्पून चावल का आटा डाल देंगे। इससे जो टिक्कियाँ हैं वो बहुत क्रिस्पी बनेंगी। आधा कप बेसन डाल देंगे और अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर मिक्स करने के बाद भी आपका मिक्सचर थोड़ा गीला है तो इसमें थोड़ा सा बेसन या चावल का आटा और ऐड कर लें। ये देखिए, मिक्सचर की कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसी रहेगी। इसे बहुत ज़्यादा ड्राई ना करें। अब इसे छोटी छोटी टिक्कियाँ बना लेंगे। आपको छोटा बड़ा जैसा साइज़ रखना हो आप अपने हिसाब से रखें। इस तरीके से बाकी सारी टिक्कियाँ बना लेंगे। अब एक पैन में थोड़ा ऑयल गर्म होने के बाद इन टिक्कियों को उसमें रख देंगे। मैं इन टिक्कियों को शैलो फ्राई कर रही हूँ। आप चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। डीप फ्राई करने के लिए आप इनके छोटे छोटे बॉल्स बना के तेल में डाल दें। अब इन्हें एक साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक पकने देंगे। एक साइड से ये हल्के सिक गए हैं, इन्हें पलट लेंगे और दूसरी साइड से भी सिकने देंगे और इन्हें इसी तरह दो से तीन बार पलट पलट कर तब तक सेकते रहेंगे जब तक इनका कलर बिल्कुल टिक्की की तरह लाल ना हो जाए। टिक्कियों का कलर थोड़ा चेंज हो चुका है, इसे पलट लेंगे। ये देखिए जो टिक्कियों का कलर है यह बिल्कुल परफेक्ट आया है। इसे दूसरी साइड से भी थोड़ी देर के लिए और सेक लेंगे ताकि दूसरी साइड से भी बिल्कुल ऐसा कलर हो जाए। ये देखिए टिक्कियाँ अच्छे से सिक गई हैं, इन्हें एक प्लेट पर निकाल लेंगे। यह टिक्कियाँ बहुत ही कम तेल में बनती हैं और बहुत ही क्रिस्पी बनती हैं। इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।